हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Mahesh Gurjar, programming, web development, mobile application development and game programming trainer.
चलिए ये सेशन में एक और कंसेप्ट समझते हैं, एरे ऑफ स्ट्रक्चर। जैसे हम सिंगल वेरिएबल यूज करते हैं तो इंटीजर नंबर ऐसा लिखते हैं, मल्टीपल चाहिए तो हम क्या करते हैं, इंटीजर नंबर 1, नंबर 2, और नंबर ऑफ वेरिएबल्स की रिक्वायरमेंट है तो हमने एक कॉन्सेप्ट सीखा है एरे। तो हम क्या कर लेते हैं, इंटीजर नंबर ऑफ 10। तो जैसे हम इनबिल्ट डेटा टाइप के साथ एरे यूज करते हैं, वैसे हमारा जो कस्टम डेटा टाइप है, स्ट्रक्चर के थ्रू जो डेटा टाइप बनाया है, उसके साथ भी हम एरे का यूज कर सकते हैं। चलो यहाँ पे हैश इंक्लूड stdio.h, एक मैं स्ट्रक्चर क्रिएट करता हूं, struct circle, curly bracket start curly bracket stop semicolon, यहाँ पे integer x y and radius. अब देखो जहां जहां पे हमें ये डेटा टाइप का नाम स्पेसिफाई करना होता है वहां पे हमें क्या लिखना होता है, स्ट्रक्ट सर्कल। तो इसका कोई एलियाज नाम क्रिएट कर सकते हैं क्या? कर सकते हैं। इसका टाइप का नाम हम चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या है, टाइप डेफ नाम का एक कीवर्ड है, ये कीवर्ड याद रखना, स्मॉल में टाइप डेफ मतलब टाइप डेफिनेशन, टाइप का डेफिनेशन का नाम हम चेंज कर सकते हैं। तो वो कब करेंगे, स्ट्रक्चर क्रिएट हो जाने के बाद। तो यहां पे मैं लिखता हूं टाइप डेफ स्मॉल में, ठीक है। फिर ओल्ड नेम, तो ओल्ड नेम क्या है हमारा, टाइप डेफ स्ट्रक्ट सर्कल। फिर उसका एलियाज नाम क्या क्रिएट करना है, एलियाज नाम मैं क्रिएट कर देता हूं कैपिटल में सी। तो इसका मतलब क्या हुआ, अब पूरे प्रोग्राम में जहां पे हमें ये स्ट्रक्ट सर्कल लिखना है वो तो लिख ही सकते हैं, लेकिन इसकी जगह पे हम ये सिर्फ ये सी ये नाम भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलो उसके बाद हमारा मेन प्रोग्राम, तो void main void main void curly bracket start stop. अब मुझे एक वेरिएबल क्रिएट करना होता तो मैं ऐसा लिखता सी, स्ट्रक्ट सर्कल की जगह पे अब क्या लिखेंगे, सी C1, ठीक है। अगर मल्टीपल वेरिएबल यूज करने होते तो हम क्या करते, सी C1, C2। अब हमें क्या करना है, मल्टीपल वेरिएबल की जगह पे एरे यूज करना है। तो एरे के लिए हम क्या करेंगे, सी कैपिटल में सी मतलब हमारा स्ट्रक्ट सर्कल का डेटा टाइप का alias name, and then small c। ये कैपिटल सी जो है वो डेटा टाइप का नाम है, स्मॉल सी जो है वो वेरिएबल का नाम है। ऐसे 5 या 10 वेरिएबल चाहिए तो सी ऑफ 10। तो क्या हुआ, ये 10 का एरे क्रिएट हुआ। ऐसे 10 के एरे की मेमोरी क्रिएट हुई। मानो कि ये 0 है, 1 है, अप टू ये 10 है। तो ये जो 0 है उसी के अंदर 3 पार्ट पड़ेंगे, एक्स वाई एंड रेडियस।
तो ये 0 नंबर है, 0 के अंदर x, 0 के अंदर y, 0 के अंदर z, sorry radius. Same way ये 1 मेमोरी, ये 2 और अप टू 9 मेमोरी। ठीक है, अब 10 टाइम्स हमें स्कैन करना है, डिस्प्ले करना है, तो लूप तो चलाएंगे, लेकिन डिस्प्ले और स्कैन करने के लिए जो लास्ट सेशन में हमने फंक्शनलिटी क्रिएट की थी वो फंक्शनलिटी क्रिएट करेंगे। तो रिटर्न टाइप क्या है, स्ट्रक्ट सर्कल, उसकी जगह पे मैं ले लेता हूं सी, फंक्शन का नाम गेट डेटा, आर्ग्यूमेंट में कुछ भी नहीं है, void, curly bracket start stop, यहाँ पे c and small c, scan करेंगे और लास्ट में रिटर्न करा देंगे return small c। Same way display के लिए, तो डिस्प्ले के लिए वॉइड डिस्प्ले, आर्ग्यूमेंट में होगा स्ट्रक्ट सर्कल, उसकी जगह पे मैं क्या कर देता हूं capital C and small c, और इसके अंदर डिस्प्ले का लॉजिक। क्लियर। चलो अब क्या करेंगे, ये जो हमारा एरे है, एरे के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे इंटीजर आई, लूप चलानी है इसलिए, तो for I is equal to 0, I less than और equal to 9, I plus plus. इसके अंदर हमें क्या करना है, इसके अंदर हमें करना है गेट डेटा। तो ये फंक्शन कॉल हुआ फर्स्ट टाइम, किस में स्टोर करना है, c of 0 में, c of 1 में, c of 2 में। तो हम क्या करेंगे, c of i के अंदर स्टोर करा देंगे। क्लियर। चलो ये 10 टाइम्स स्कैन हो गया। अब 10 टाइम्स डिस्प्ले करना है, तो for I is equal to 0, I less than और equal to 9 and I plus plus, curly bracket start, display करना है। तो डिस्प्ले के लिए डिस्प्ले नाम का फंक्शन, फर्स्ट टाइम C0 को डिस्प्ले करना है, फिर C1 को डिस्प्ले करना है, तो आर्ग्यूमेंट में क्या पास कर देंगे, C of I। Complete. ये फॉर लूप खत्म, ये मेन फंक्शन खत्म। तो सेम वे जैसे हम इनबिल्ट डेटा टाइप को ट्रीट करते हैं, वैसे हम हमारे कस्टम डेटा टाइप को भी ट्रीट करते हैं। ठीक है, तो चलिए ये एरे ऑफ स्ट्रक्चर का हम प्रैक्टिकल कर लेते हैं। Start file dos shell mount d d drive exit new. अब देखिए, जब हम एक वेरिएबल को यूज करते हैं तो इस तरीके से डिक्लेयर करते हैं इंटीजर ए, मल्टीपल वेरिएबल को लेते हैं तो a comma b comma c comma d। लेकिन बहुत सारे वेरिएबल चाहिए तो हम क्या करते हैं, इसका एरे ले लेते हैं इंटीजर ए ऑफ 10। तो सेम वे जो हमारा डेटा टाइप होगा कस्टम डेटा टाइप, उसका भी हम एरे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं टाइटल लिखता हूं एरे ऑफ स्ट्रक्चर, तो hash include stdio.h void main void curly bracket start stop clear screen get ch save d drive courses c प्लस प्लस को हटा देंगे एंड स्ट्रक्चर नंबर आया 3। तो पहले एक स्ट्रक्चर डिक्लेयर कर लेता हूं मैं, struct circle curly bracket start and stop, यहाँ पे integer x y and radius. चलो इसका अब हम क्या कर लेते हैं, टाइप डेफ कर देते हैं, type def struct circle capital में सी। चलो अब क्या करना है, अगर एक वेरिएबल लेना होता तो हम ऐसा कर देते सी C1, multiple दो तीन वेरिएबल लेने होते तो हम ऐसा कर देते थे C4, लेकिन मल्टीपल बहुत सारे वेरिएबल चाहिए तो हम क्या करेंगे, इसका भी एरे ले लेंगे। तो सी स्मॉल में सी ऑफ 5। अब एरे को अच्छी तरह से यूज करना है तो हम क्या करेंगे, लूप चलाएंगे। तो इसके लिए I 4 I is equal to 0, I less than और इक्वल टू 4, I plus plus. अब इसके अंदर स्कैन करना है। अब स्कैन करने के लिए हम फंक्शन भी यूज कर सकते हैं, डिस्प्ले करने के लिए फंक्शन भी यूज कर सकते हैं। तो चलो पहले फंक्शन बना देते हैं। रिटर्न टाइप होगा सर्कल का सी गेट डेटा, आर्ग्यूमेंट में वॉइड। डिस्प्ले के लिए क्या होगा, डिस्प्ले के लिए वॉइड डिस्प्ले डेटा और आर्ग्यूमेंट में आएगा सी स्मॉल सी। यहाँ पे क्या करेंगे, c small c printf enter value of x, scanf percentage d address of c dot x, same way enter value of y, scanf percentage d address of c dot y, printf enter value of radius, scanf percentage d address of c dot radius। और ये जो भी c आया उसको हम रिटर्न करा देंगे, तो रिटर्न c। यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर printf x is equal to percentage d slash t, y is equal to percentage d slash t, radius is equal to percentage d slash n slash n। Sequence में क्या होगा, पहले c dot x comma c dot y comma c dot radius. Simple. चलो डिक्लेयर कर लेते हैं ऊपर। तो डिक्लेरेशन में c get data void, फिर void display data c। अब क्या करना है, जहां पे जरूरत है वहां पे ये फंक्शन को कॉल कराएंगे। तो ये लूप के अंदर हमें क्या करना है, स्कैन करना है। तो स्कैन करने के लिए गेट डेटा। अब गेट डेटा में से जो भी रिटर्न होगा वो पहले कहाँ पे स्टोर करना है, C0 में, नेक्स्ट टाइम C1 में, C2 में। तो हम कहाँ पे स्टोर कराएंगे, C of आई के अंदर। चलो 5 टाइम्स ये स्कैन हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, क्लियर स्क्रीन कर देते हैं। तो CLR SCR, फिर से 5 टाइम्स डिस्प्ले करते हैं। तो 4 I is equal to 0, I less than और इक्वल टू 4, I plus plus. अब डिस्प्ले करना है तो डिस्प्ले डेटा। अब डिस्प्ले डेटा में पहले क्या डिस्प्ले करना है, C0, फिर C1, C2। तो यहाँ पे आर्ग्यूमेंट में पास कर देंगे C of आई। बहुत ही सिंपल है। रन करते हैं, control F9, suppose 1 1 1, second time आया तो 2 2 2, 3 3 3, 4 4 4, 5 5 5।
तो देखिए 5 टाइम्स डिस्प्ले भी हो गया, 5 टाइम्स स्कैन भी हो गया। क्लियर? तो फ्रेंड्स आपको ये प्रोग्राम में भी क्या करना है, जैसे सिंगल वेरिएबल में 5 स्ट्रक्चर के प्रोग्राम का प्रैक्टिस किया, मल्टीपल वेरिएबल में भी किया, सेम वे ये एरे ऑफ स्ट्रक्चर के भी आपको 5 स्ट्रक्चर्स के प्रोग्राम बनाने हैं और प्रैक्टिस करनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन।